हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई यूटूब चैनल वैशनवी फ्री एजुकेशन क्लासिस फ्रेंड्स जैसा आप सभी लोग देख रहे हैं कि आज हम पढ़ने वाले हैं कला की द्रश्टी से भारत में प्रथम ठीक है ये टॉपिक जो होता है वो आपके एक्जाम के लिए 100% मार्ग करता है मतलब बोला जाए तो यहां से हमेशा एक से दो क्वेशन आपको जरूर मिलते हैं आपके एक्जाम में चाहे वो TGT का हो चाहे वो PGT का हो LTE हो कहीं भी हो अगर 8 सब्जेक्ट है तो आपका यहां से क्वेशन 100% पूछा जाता है इसलिए आप लोग बिलकुल से सुरू से लेकर लास्ट तक जरूर जुड़े रहें ठीक है ताकि सारे क्वेशन आपके दिमाख में सैट हो जाए ठीक है चलिए अब धुवधार तरीके से क्लास को स्टार्ट करते हैं और सभी लोगों को ठीक है चलिए चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं बिलकुल धुवधार तरीके से तो आपको सभी को पता है कि भारत में प्रथम हमें पढ़ना है चलिए तो आपके सामने पहला प्रशन आता है देखे हम क्वेश्चन जैसे आपके सामने लेकर आए आप तुरंत अंसर नीचे कमेंट बॉक्स पे छापते जाए ठीक है फिर अपना मिलान करिए कि आपको बना वो क्वेश्चन की नहीं बना ठीक है तो इस तरह से आपका आंकलन भ पे जरूर देना है ठीक है हर बच्चा हो चाहे वो लाइफ देख रहा हो चाहे वो ओफ लाइन वाला हो सभी को कमेंट बॉक्स पे अपना चापना है और फिर आपना मिलान करना है कि आपका बिल्कुल सही था या फिर गलत था चलिए तो स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश् अंजली इलामेनन ठीक है क्या क्वेश्चन था जो अपनी पेंटिंग के पीछे अंगूठे का निसान लगाने के लिए कौन जाना जाता है तो आंसर होगा आपका अंजली इलामेनन ठीक है चलिए आप अपना आकलन भी करते जाएगा क्वेश्चन जादा है इसलिए हम थो अगर अंगूठा बोलेगा तो आंसर आपका दूसरा हो जाएगा ठीक है तो इसका अंसर क्या होगा इसको भी देख लेते हैं इसका अंसर होगा आपका मंजीत वावा है कौन है आपके मंजीत वावा है याद रखना है ठीक है आगे बढ़ते हैं हालां कि एक्वेश्चन जाता है इसका आंसर छापेंगे सभी लोग कि हस्त लोग कला बाग प्रिंट बाग कस्बा मद्ध प्रदेश का जन्म दाता किसको कहते हैं छापेंगे सभी लोग चलिए अब आंसर की बात कर लेते हैं आंसर है आपका इसमाइल सुलेमान खत्री को जाना जाता है इसके लिए आंसर आपका ये हो जाएगा आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पूँचा जा रहा है पहली मैला फ़ड़ चित्रकार के रूप में किसको जानते हैं क्या होगा आंसर जल्दी से छापेंगे आप लोग आंसर और फिर हम अपने आंसर की तरफ बढ़ते हैं ठीक है तो आंसर की बात की जाए तो आंसर आपका होगा ये है पारवती जोशी जो की राजिस्थान से ब्लॉग करती है क्या है क्वेश्चन फ़ड़ चित्रकार के रूप में किसको जाना जाता है सबसे पहली बात की फड़ चित्रकारी कहां के लिए है राजिस्थान के लिए और इसके लिए कौन महिला है तो ये है पारवती जोशी ठीक है उमीद है बहुत अच्छे से किलियर हो रहा होगा और आप लोग अच्छे से आंसर भी कर रहे हैं आगे आगे बढ़ते हैं तो पूचा जा रहा है आपसे ललित कला संकाय बड़ोदा विश्व विद्याले में प्रथम बैज के छात्र कौन थे बताई आंसर ऐसे ही क्वेश्चन आपके एक्जाम में पूछे जाएंगे जिसमें आपको टिक लगाना होगा जिसमें आपको गोला भड़ना होगा ठीक है लेकिन हमने यहाँ पर क्या किया है वन लाइनर फॉर्म में ही दिया है जिससे कि आपको वही क्वेश्चन सीधे आपके दिमाग में सैट हो जाए जो इसका आंसर है चार आप्शन में आप लोग भड़़ाएं नहीं इसलिए केवल वन लाइनर हमने दिया है चलिए उमीद है आंसर आ रहा है आप सभी का आंसर होगा आपका जोती भट जिसका उनीस सो पच्चास से चववन के बीच में मिलता है ठीक है तो कौन है बड़ोदा विश्व विद्याले में प्रथम बैच के छात कौन ये जोती भट ठीक है आगे पढ़ते है नेक्स क्वेस्चन है शांती निकेतन से कला सिक्षा प्राप्त करने वाली पहली महिला कलाकार कौन है पहली महिला कलाकार पूची है शांती निकेतन से तो आंसर क्या होगा आपका ये है आपकी लीला मुखड जी कौन है ये लीला मुखड जी आगे चलते हैं भारत के प्रथम छापाकार कौन माने जाते हैं पूछा जा रहा है भारत के प्रथम छापाकार कौन माने जाते हैं आंसर क्या होगा आपका आनंद प्रशाद बाक्ची कौन है प्रथम छापा का आनंद प्रशाद बाक्ची देखिए जो ये क्लास हो रही है इस क्लास को कम से कम दो बार आप देखी लीजेगा अभी और जब आप एक्जाम देने जाएं तब एक बार फिर से देख लीजेगा बस इतने से ही आपको काम हो जाएगा ठीक है आपको याद हो जाएगा आगे पूँचा जा रहा है सरुप्रथम मिर्जा गालिप की गजलों पर आधारित चित्रन करने वाले कलाकार कौन थे मिर्जा गालिप की गजलों पर चित्रन किसने किया है पूँचा जा रहा है आंसर आपका क्या होगा तो आंसर देख लेते हैं आंसर है आपका अब्दुर्रह्मान चुगताई कौन है ये अब्दुर्रह्मान चुगताई हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं आ रहा है पूँचा जा रहा है संगीत एवं ललित कला संकाई बनारस बनारस हिंदू विश्व विद्याले में प्रथम डीन किसे ये नियुक्त किया गया था बताएंगे सभी बच्चे कि संगीत एवं ललित कला संकाय बनारस हिंदू विश्व विद्याले में प्रथम डीन घोशित किसको किया गया था बताईए सभी लोग आंसर क्या हो जाएगा आंसर की तरफ बढ़ेंगे तो आपका आंसर है के अस कुलकर्णी को और कब ये है 1972 में कब 1972 में के अस कुलकर्णी को ठीक है आगे बढ़ते हैं अरे आगे बढ़ते हैं तो पूछा जा रहा है प्रथम भारतिय राजनीतिक व्यंग चित्रकार किसको कहते हैं प्रथम भारतिय राजनीतिक व्यंग चित्रकार किसको कहते हैं तो इसका आंसर क्या राइट होगा तो आंसर की बात की जाएगी तो आपका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा के संकर पिल्ले ही हो जाएगे ठीक है? उमीद है बहुत अच्छे से किलियर हो रहा होगा सारे जो जितने भी ये वर लाइनल फॉर्म में दिये हैं बहुत इंपार्टेंट है अच्छे से रट लीजिय लगभग डेड़ सों हैं पूरे रट लीजे ठीक है option चलिए आगे next पूंचा जा रहा है चलिए इसका भी आंसर देग्या कोई बात नहीं कुछ देखते जाईए और कुछ अपना आकलन करते जाईए भारती समविधान की पांडुलीपी को चित्रत करने वाले पहले चित्रका कौन है तो कौन है ये आपके नंदलाल बोस है ठीक है याद रखना है ये टाइपिंग गलत हो गई है तो आंसर क्या है आपका नंदलाल बोस ठीक है आगे बढ़ते हैं फिर पूंचा जा रहा है आपसे चलिए पहली भारती चित्रकार जिनके कला जीवन पर सर प्रथम ये जल्दी से फटा फट से पहली भारती चित्रकार जिनके कला जीवन पर सर प्रथम रंगीन वृत्त चित्र मतलब कलर डॉकुमेंटरी तयार की गई थी आंसर होगा आपका ये है नंदलाल बोस ठीक है आगे बढ़ते हैं उच्छा जा रहा है नव बंगाल इस्कूल के प प्रवड तक तब भी आंसर आपका क्या होगा नंदलाल बोस हो जाएगा ठीक है आगे नेक्स्ट केस्चन है द्रश्चिकला संकाय इलहाबाद विश्य विद्याले के प्रथम विभागा ध्यच्च कौन थे कहा के द्रश्चिकला संकाय इलहाबाद विश्य विद्याले के प्रथम विभागा ध्यच्च कौन थे? तो आंसर होगा आपका क्या? छितीन रनाथ मजूमदार. कब थे? 1942 में थे. ठीक है? आगे बढ़ते हैं. प्रथम भारती महिला चितरकार किसे कहा जाता है? ये तो आपको सभी को रटा होगा. है ना? ये सभी को रटा है. तो टाइम बेस्ट नहीं करते हैं. सुनैना देवी इनको पहली भारती महिला चितरकार कहते हैं. ठीक है? आगे. नेक्स्ट क्वेशन है आधुनिक भारत की पहली महिला चित्रकार किसको कहते हैं आधुनिक भारत की पहली महिला चित्रकार तो आंसर जाएगा आपका किसकी तरफ अमरता शेरगिल की तरफ ठीक है किसको कहते हैं अमरता शेरगिल को आगे बढ़ते हैं तो पूछा जा रहा है प्रथम महिला चित्रकार जिसने भारती विश्यों को आधार बनाकर विदेशी तकनीक से चित्रन किया था प्रथम महिला चित्रकार जिसने भारती विश्यों को आधार बना कर विदेशी टेक्निक से चित्रन किया है क्या है आंसर उसका तब भी आंसर कहां जाएगा आपका अमरता शेरगिल की तरफ जाएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे आता है भारती कला के प्रथम आधुनिक मूर्तिकार के रूप में कौन जाने जाते हैं क्या होगा आंसर बताईए आंसर हो जाएगा आपका राम किंकर बैज कौन है ये प्रथम आधुनिक मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं नेक्स्ट है भारत का प्रथम अभी विंजनाबादी कलाकार किसको कहते हैं पूछा जा रहा है अभी विंजनाबादी कलाकार तो क्या होगा अंसर आपका ये हैं राम किंकर बैज हैं कौन है आपके राम किंकर बैज हैं आगे देखते हैं पूँछा जा रहा है प्रथम भारती, अमुर्थ मूर्थिकार के रूप में कौन जाने जाते हैं प्रथम कर रहा है और बिल्कुल से रट्टे हुए चलना है सारे questions को और एक बार और हम फिर से revision करवा देंगे किसी दिल ठीक है तो बिल्कुल से वो नहीं होना है अच्छे से पढ़ते जाईए अमूर्थ चत्रकार पूछे हैं तो कौन है ये आपके मूर्थिकार है राम किंकर बैज ठीक है आगे आगे बोल रहा है कि प्रथम भारती बिंदुवादी मतलब पॉइंटलिज्म कलाकार किसको कहा जाता है बताएंगे सभी लोग बिंदुवादी कलाकार पूछे हैं तो आंसर होगा आपका बैंदरे कौन एनस बैंदरे आगे आगे हैं प्रिथम भारती नवप्रभाव वादी चित्रकार पूछा है क्या होगा आंसर नव प्रभाववादी चित्रकात तब भी आपका आंसर जाएगा एनस बेंद्रे की ही तरफ जाएगा ठीक है आगे बढ़ जाते हैं पूछा जा रहा है ललित कला संकाय बड़ोदा विश्य विद्याले के प्रथम व्याख्याता मतलब रीडर कौन बने थे कौन हो जाएंगे क्या होगा आंसर आपका आंसर की बात की जाएगी तब भी आंसर आपका यही एनस बेंद्रे थे और कब थे ये 1925 का टाइम मिलता है आगे आगे है प्रथम चित्रकार जिसने अपने चित्रों में अमूर्त शैली की सुरूआत की थी आंसर जाएगा आपका किस की तरफ तो आंसर जाएगा आपका अमूर्तिशैली के लिए रामकुमार की तरफ क्या होगा आंसर आपका रामकुमार आगे उच्छा जा रहा है भारत में अमूर्तिता की शुरुवात करने का श्रे किस कलाकार को जाता है अमूर्तिता की शुरुवात करने का देख रहा है question कैसे बन रहा है और आंसर भी बिलकुल exact आपको देना है राम कुमार को ठीक है आगे आगे दे रहा है प्रतम भाड़ती आधुने के land escape कलाकार किसे कहा जाता है छापेंगे सभी लोग land escape कलाकार किसको कहते हैं तो आंसर जाएगा आपका गोपाल घोश की तरफ क आगे वीडियो जादा लंबा ना हो इस वज़े से हम थोड़ा स्पीड बढ़ाए हुए हैं ठीक है आप लोग अपनी जो टाइपिंग की स्पीड है उसको मेंटेन रखिएगा ठीक है चलिए भारती कला में अतिय अथार्थवाद लाने वाले अगरणी कलाकार कौन हैं पदम विभूशन सम्मान से सम्मानित होने वाले पहले कलाकार कौन हैं बताएंगे सबी लोग पदम विभूशन सम्मान से सम्मानित होने वाले पहले कलाकार कौन हैं क्या हो जाएगा आपका तो इसका आपका ये हैं 1904 में इनको सम्मानित किया गया था कौन है आपके नंद list बनाकर आपको एक दिन पढ़ा देंगे 5-10 मिनट की class होगी तो आप वहाँ से पढ़ लीजेगा आपका current का जो material है वो भी आपका complete हो जाएगा ठीक है फिर आप exam के time पर पढ़ लीजेगा उस list को तो आपको बिल्कुछ से complete हो जाएगा आगे बढ़ते हैं रंजन राय जो की 1955 में इनको मिला था ठीक है आंसर समझते जाएगा कि यहाँ पर कौन पूछा है पदम भूशर अभी पूछा था पदम भी भूशर भारत अपने ऐसे करके हर एक एक चीज समझते हुए चलीगा कि कौन से पूरुशकार से कौन सम्मानित हो रहे हैं आगे अब बोल रहा है पदम स्री सम्मान से सम्मानित होने वाले प्रथम भारती कलाकार के रूप में किसको जाना जाता है तो क्या हो जाएगा अभी हमने भूशर परा यामनी राय के लिए अब हम पढ़ रहे है पदम स्री तो ये किसको मिला है ये मिला है शुधीर रंजन खास्तगीर को और कम मिला है उनी सो संतावन में मिला है ठीक है बहुत इंपोर्टन क्लास है ठीक है आगे आगे बोल रहा है पहले भारती कलाकार जिने काली दास सम्मान से सम्मानित किया गया है काली दास सम्मान से किसको सम्मानित किया गया है क्या होगा आंसर आपका ये है केजी सुब्रमन्यम को कब 1981 में ठीक है ये है आपका काली दास सम्मान अच्छा छापेंगे जल्दी से कि काली दास सम्मान कौन सी गौवर्मेंट देती है UP, MP, आदर प्रदेश, अरुडांचल प्रदेश कौन देती है आगे बढ़ते हैं पूँचा जा रहा है सेरी ग्राफी जिसे हम सिल्क स्क्रीन बोलते हैं इस टेक्निक का प्रियोग करने वाले पहले कलाकार कौन है बताएंगे सभी लोग पूछा जा रहा है ग्लास पेंटिंग जो की काज पर चित्रण होता है इसका चित्रण करने वाले प्रथम भारती कलाकार कौन है यह जो ग्लास पेंटिंग है वो मैंने आपको दिखाई भी थी आपने अगर वीडियो नहीं देखिए तो देख लीजेगा मैंने जो वो पेंटिंग दिखाई थी आ आपको वो यही पेंटिंग है इसी को glaas painting कहते हैं जो की काज़ पर चित्रन होता है जो मैंने आपको दिखाई थी आ वो ही आपकी गlaas painting है और इसको करने वाले प्रथम भारती कलाकार कौन है तो ये हैं आपके केजी सुब्रमन्यम ठीक है कौन है आपके केजी सुब्रमन्यम है आगे आगे पोल रहा है राजा रभी वर्मा पुरुसकार प्राप्त करने वाले प्रथम कलाकार कौन थे बताएंगे सबी लोग जल्दी से कि राजर रवी वर्म पुरुस्कार मिला किसको तो क्या है आंसर आपका ये भी आपको 2001 में मिलता है कि जी सुब्रमयम को याद रकना है नेक्स्ट है 35 नंबर का पूँच्छा जा रहा है प्रथम भार्तिय फाविजम मतलब फाववादी कलाकार किसको कहते हैं तो क्या जाएगा आंसर आपका आंसर जाएगा आपका शैलोज मुखरजी की तरफ किसकी तरफ शैलोज मुखरजी आगे है प्रिथम भारतिय रंगवादी कलाकार के रूप में किसको जानते हैं तो आंसर होगा आपका ये भी आपका शैलो पूछा जाता है मतब साप सारे पूछे जाते हैं लेकिन ये क्वेस्चन को ज्यादा ही देखा होगा आपने पूछा जा रहा है गढ़ी कलाकार परिशर नई दिल्ली के प्रथम महानिदेशक किसे चुना गया था बताएंगे सबी लोग किसको न्यूक्ति किया गया था क्या ह होगा आंसर आंसर है आपका शंको चौधरी और कब होता है तो 1976 में ठीक है याद रखना है आगे बढ़ते हैं हूचा जा रहा है सबसे पहले पत्थर को तराश कर सिल्प गढ़ने वाले कलाकार कौन है जैसे आप लोग हैं पत्थर को तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के जने क्या किसे क्या कर सकते हैं वैसे ही वही कलाकार पूछे हैं पहले कौन थे तो यही आपका शंको चौधरी हो जाएगा आंसर ठीक है आगे आगे बोल रहा है दच्छिन भारत के प्रथम ग्राफिक कलाकार जिन्होंने अमलांकन बिधा के लिए जिंक प्लेट का प्रियोग किया था बताईए अमलांकन के लिए जिंक प्लेट का प्रियोग करने वाले कौन है तो क्या हो जाएगा आंसर आपका आंसर हो जाएगा आर प्रियोकता की रूप में कौन प्रशिद्ध है वास के लिए पुछा जा रहा है तो आंसर कहा जाएगा आपका श्याम बिहारी अग्रवाल एक्रेलिक वास के सबसे पहले प्रियोकता जिन्होंने प्रियोक किया था आगे आगे दे रहा है मेयो इस्कूल ऑफ आर्ट लाहौर क तो आंसर क्या जाएगा आपका समरेंद्रनाथ गुप्त ठीक है आगे पहला कलाकार जो ग्राफिक विधा की सिक्षा लेने के लिए विदेश गिया था कहा गया था विदेश गिया था कौन सी सिक्षा ग्राफिक तो क्या है आंसर मुकुल चल्र टी हो जाएगा ठीक है आग एचिंग अमलांकन टेक्निक का प्रियोग करने वाले पहले कलाकार कौन है क्या होगा आंसर तब भी आंसर आपका मुकुल चंद्र देही हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे बोल रहा है आधनिक कलादीरगा नई दिल्ली जिसे हम नगमा बोलते हैं इसके प्रथम क्यूरेटर भारतिय कौन थे बताएंगे सभी बच्चे बहुत important question है ये बहुत पूछा जाने वाला है आंसर जाएगा आपका मुकुल चंद्र दे थे कौन थे आपके मुकुल चंद्र दे थे ठीक है आगे dry point जिसे हम सुस्क की विधा बोलते हैं इस technique का प्रियोग करने वाले प्रथम भारतिय कलाकार कौन थे बताएंगे सभी लोग dry point सुस्क की विधा का प्रियोग करने वाले फर्स्ट भारतिय कलाकार कौन थे तो क्या है आपका अंसर तब भी मुकुल चंद्र दे हो जाएगा ठीक है हमने बेकुल sequence में रख दिये हैं लाइन से कि एक ही जगे आपको समझ में आ जाए तो यह हो गया आगे बोल रहा है कौलाज के लिए सर्व प्रथम जिंक प्लेट का प्रियोक किस ने किया था कौलाज के लिए बोला है क्या होगा आंसर तो यहां आंसर आपका हो जाएगा कवन कृष्ण ठीक है questions में अंतर भी समझेगा कौन से question में कैसा क्या पूछा जा रहा है ठीक है आगे बढ़ते हैं प्रथम ग्राफिक कलाकार जिन्होंने रंगीन विस्कॉसिटी प्रक्रिया अपनाई थी बताईए रंगीन विस्कॉसिटी प्रक्रिया किसने अपनाई थी आंसर क्या होगा तो आंसर की तरफ जाएगे तो आपका आंसर हो जाएगा कृष्णा रेड़ी ने किसने कृष्णा रेड़ी ने आगे भारत में विस्कॉसिटी विधा के सबसे पहले प्रियोकता कौन है कौन सी विधा है कि विस्कॉसिटी तो क्या होगा आंसर आंसर जाएगा आपका कृष्णा रेड़ी की तरफ किसकी तरफ कृष्णा रेड़ी ठ बढ़ते हैं आगे पूछा जा रहा है रूपांकर भारत भवन भोपाल में इसके प्रथम महा निदेशक कौन थे? क्या होगा आंसर? इसके पहले महा निदेशक कौन थे? तो आंसर जाएगा जगदीश स्वामी नाथन उनीस सो बयासी में क्या होगा आंसर? जगदीश स्वामी नाथन उनीस सो बयासी में ठीक है? आगे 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 आपका 50 अर्ध सतक कला भवन संकाय शांती निकेतन के प्रथम प्राचार कौन थे? तो ये आपके नंदलाल बोस थे और कब 1922 में? ठीक है? आगे आगे बोल रहा है पल्प कास्टिंग, लुगदी छापा, पेपर मेशी इसके सबसे पहले प्रियोक्टा की रूप में किसे जाना जाता है? कुछ भी दे दे आपको आंसर एक ही होगा पल्प कास्टिंग, लुगदी छापा, पेपर मेशी, कुछ भी दे दे आंसर आपका एक ही होगा और क्या होगा वहाणसर आपका सोमनाथ होर हो जाएगा आगे है कला भावन, संकाए, शान्ती, निकेतन के ग्राफिक कला विभाग में प्रतफम विभागा ध्यच्च के डूप में नुक्त किसको किया गया है? तो क्या होगा आंसर आपका यह आपका आंसर हो जाएगा 1968 में किसको सोमनात पोर को नियुक्त किया गया था ठीक है आगे आगे है चित्रण के लिए सर्व प्रथम एक्रेलिक रंगों का प्रियोग करने वाले चित्रकार कौन है बताएंगे सबी लोग तो आंसर जाएगा आपका किसकी तरफ शतीस गुजराल कौन है यह शतीस गुजराल है फिर आगे पूछा जाएगा आपसे प्रथम विभागाध्यच कौन थे कहां के पटना के पूछे है तो आंसर जाएगा आपका श्याम सर्मा जिनका टाइम मिलता है 1966 में ठीक है टाइम भी आपको याद करना है जितना टाइम दिया है न उसको आप याद कर लीज़े बागी इतने से हो जाएगा आगे आगे दे रहा है सबसे पहले ओलियोग्राफी मतलब लीथोग्राफी टेकनिक के प्रियोकता कौन है बताएंगे सभी लोग अपना अपना आंसर सभी लोग शापते जाए और आकलन भी साप में करते जाए कि आपने कितना किया तो आंसर क्या है यहाँ राजा रवी वर्मा आगे पूछा जा रहा है तेल विधा के सबसे पहले प्रियोकता कौन है बताएंगे सभी लोग तेल विधा के सबसे पहले प्रियोकता तो आंसर वही होगा राजा रवी वर्मा है ठीक है एक ही जगे हमने लिख दी है सभी ठीक है पूछा जाएगा भार्तिय आधनिक चित् पर पदारपन करने वाले तो क्या है आंसर तब भी आंसर आपका राजा रभी बर्मा हो जाएगा ठीक है दो बाल लिग गया है चले आगे आगे बोल रहा है कैलेंडर आर्ट का प्रियोग करने वाले प्रथम कलाकार कौन है तब भी आंसर आपका राजा रभी बर्मा हो जाए आगे प्रथम भारती कलाकार जिसने सबसे पहले 3D पेंटिंग बनाई बहुत पूछा जाता है इंपॉर्टेंट है तो 3D पेंटिंग बनाई थी आपकी किसने राजा रभी वर्मा ने सभी को आता है ना आगे आगे है उंचा जा रहा है पापुलर कला जिसे हम पॉप कला बोलते हैं इसका प्रियोक करने वाले प्रथम आधने चित्रकार कौन है तो बताएंगे सभी लोग आंसर क्या हो जाएगा तो आंसर हम अपना मिलाते हैं तो होता है आंसर राजा रवी वर्मा ठीक है आंसर क्या हो जाएगा आपका राजा रवी वर्मा इसके बार देखा जाए तो सबसे पहले ओलियोग्राफ टेक्निक द्वारा छापा गया पहला चित्र कौन सा था बताएंगे सबसे पहले जो ओलियोग्राफी टेकनिक द्वारा छापा गया पहला चित्र था वो कौन सा था तो क्या होगा आंसर आपका शकुंतला का जन्म था ठीक है और कब बना था ये 1894 में 1894 में ठीक है इंपोर्टेंट है याद रखना है फिर पूँचा जाएगा सर प्रथम पौराणिक वह भारती विश्यों को आधार बना कर चित्रण करने वाला कलाकार कौन है बताइए बहुत पूचा जाता है ये क्वेश्चन तो क्या हो जाएगा आंसर आंसर की बात की जाएगी तो क्या है आपका राजा रभी वर्माई ठीक है हमने लाइन से सभी जितने भी जो कलाकार की विशेष्टाएं हमने लाइन से करती है जिससे कि आपको आसानी रहे एक ही जगे पढ़ने में आगे आगे दे रहा है प्रथम कलाकार जिन्होंने भारती विश्यों को आधार बनाकर विदेसी टेकनिक में चित्रण किया बताईए प्रथम कलाकार कौन है जिन्होंने भारती विश्यों को आधार बनाकर विदेसी टेकनिक से चित्रण किया था तो क्या हो जाएगा आपका अंसर ये हैं राजा रवी वर्मार ठीक है आगे प्रथम नव शास्त्रिय वादी चित्रकार किसको माने जाते हैं बताइए नव शास्त्रिय वादी चित्रकार कौन माने जाते हैं तो क्या होगा अंसर आपका ये हैं राजा रवी वर्मार माने जा तो क्या हो जाएगा आंसर? आंसर हो जाएगा आपका रवींद्रिनाथ टेगोर. ठीक है? अमूर्थ चित्रकार की रूप में जाना जाता है आधुनिक. आधुनिक भारत का प्रथम राचनात्मक चित्रकार कौन है? क्या होगा? अंतर करना सीखिए. questions में अंतर करना सीखे कि पहले question क्या पूछा था और अब question क्या पूछा है ठीक है अंतर करना समझ जाएंगे तो आपको answer भी डगमगाएगा नहीं आपको बिल्कुल से confusion नहीं होगी चले तो क्या पूछा है प्रथम रशनात्मक चित्रकार तो ये हैं के रवींद्रनाथ टैगोर है कौन रवींद्रनाथ टैगोर फिर पूछा जा रहा है एशिया के प्रथम नोबल पुरुसकार प्राप्त करता कौन थे बताएंगे सभी लोग नोबल पुरुसकार किसने प्राप्त किया है ये किया है रवींद्रनाथ टैगोर को अच्छा हमें एक बात बताईए सभी लोग कमेंट में छाप कर बताएंगे कि चित्रकला का नोबिल पुरुसकार कौन से संबान को कहते हैं चित्रकला का नोबिल पुरुसकार कौन से पुरुसकार को कहते हैं बताएंगे सभी लोग सबी लोग इसका आंसर छापेंगे ठीक है आगे बढ़ते हैं पूछा जा रहा है आदुनिक भारत का प्रथम कभी किसको मानते हैं बताइए कभी कलाकार किसको कहते हैं तब आंसर कहां जाएगा आपका आंसर जाएगा तब भी आपका रवींदरनाथ टैगोर की तरफ किसकी पुराने बचे हैं आप उनसे भी पूछ लीजिए जिससे की आपका कहीं नुकसान ना होने पाए आप हर क्लास को बहुत अच्छे से कहराई से पढ़िए बहुत इंपोर्टन क्लास मिल रही है आपको रात को नौ बजे जो आपकी क्लास चलती है उसको भी देखना है आपक 69 तो ये हैं आपके कौन रवीन रनाथ टैगोर को कहते है इसको कहते हैं रवीन रनाथ टैगोर को आगे पूंछा जाएगा आपसे चित्रों में सबसे पहले कैलिकोग्राफी विधा का प्रियोग किसने किया था क्या हो जाएगा आंसर 70 का चापेंगे सभी लोग तो आंसर आपका जाएगा कहाँ ये भी रवीन रनात टैगोर ठीक है बार बार आप लोग रवीन रनात टैगोर मत लिखे आप लोग लिख दिया करिए यही यही या फिर सेम ठीक है ऐसे लिख दिया करिए आगे आगे है आधनिक भारती चित्रकला के जन्मिदाता किसको कहते हैं बताइए बहुत पूछा जाने वाला है और सभी से बंग भी जाएगा पूछा जा रहा है आधनिक भार्ती चित्रकला के जन्मिदाता कहे जाते हैं तो कौन कहे जाते हैं आपके अबनींद्रनाथ टैगोर आगे चलेंगे तो पूछा जाएगा आपसे सर्व प्रथम धोपन अरे वाश मतलब धोवन विधा टैखनिक के प्रियोकता माने जाते हैं बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा वाश टैखनिक बोली है कुल मिला कर ये जाने के लिग गया है तो आंसर होगा आपका अवनींद्रनाथ टैगोर ठीक है सर्व प्रथम पैस्टल टैकनिक का प्रियोक करने वाले चित्रकार कौन है बताइए पैस्टल टैकनिक का क्या होगा आंसर आंसर हो जाएगा आपका अवनींद्रनाथ टैगोर ठीक है सभी लोगां को पता है कि अब यही चल रहे है तो यही होगा आंसर चलिए आगे कलाकारतो नंबर 1 के है आप लोग पूँचा जा रहा है प्रतम भारतीय गhernवादी चित्रकार किसको माला जाता है क्या होगा आंसर बताएंगे सभी लोग आंसर के बात होगी प्रफम आधुनिक व्यंगि चित्रकार के रूप में किसको जाना जाता है? बताएंगे सबी लोग, questions में अंतर करना सीखिये, ठीक है, कि पिछले question में क्या पूछा है और आपकी question में क्या पूछा जा रहा है? चलिए, आंसर देखा जाएगा, तो आंसर होगा आपका गगनें चुखनेंद्र अग्राप्त करने इस पया हुआ जाये है तो पर्बाप्त गिया था के जी सुब्रमन्यम ने रिपीट क्वेश्चन है आगे पूछा जा रहा है प्रथम समीक्षावादी चित्रकार के रूप में किसको जाना जाता है बताएंगे सभी बच्चे कि प्रथम समीक्षावादी चित्रकार के रूप में किसको जानते है आंसर है आपका ये है रामचंद्र शुक्ल को किसको जानते है रामचंद्र शुक्ल को आगे है भारत में समीक्षावादी शैली की सुरुवात करने का श्रे किसको दिया जाता है बताएंगे सबी बच्चे चाप दीजे चाप दीजे रामचंद्र शुक्ल चलो आगे बढ़ते हैं आंसर की तरफ तो आपका आंसर है बिल्कुल रामचंद्र शुक्तले ठीक है आगे सभी लोग देखते भी जाएगा कि आपको पहले से आते थे कि नहीं आते थे आप लोगों को कितना इंप्रूव हो रहा है ठीक है थोड़ा सब देखते जाएगा अपना आप लोकन भी करते जाएगा तो क्या है फ्रांसीसी सरकार द्वारा जेनर ओनर फ्रैनो गार्ड पुरुसकार पाने वाले पहले भारती कलाकार कौन है बताईए क्या हो जाएगा क्या होगा आंसर बताएंगे सबी बच्चे आंसर की तरफ बढ़ेंगे तो वही होगा आंसर जो पहले था रामचंदर शुक्र आगे चलिए ये है दक्षण भारत आधुनिक कला के जन्म दाता वा अग्रदूत किसको कहा जाता है दक्षण भारती बोल रहा है ठीक है अगर वैसे बोलता तो आपने अभी पढ़ लिया है किसको कहते है अग्नीनात टैगोर को लेकिन अगर दच्छण भारती लग जाता है तो आंसर चेंज हो जाता है क्या होगा केसियस पढ़ेंकर को कहते है ठीक है थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है तो समझते हुए चलेंगे ठीक है आगे प्रथम तांत्रिक कलाकार किसे कह बहा जाता है बताइए यह तो सभी को रटा होगा क्योंकि सबसे बड़े तांत्रिक कलाकार सबसे बड़े भूत भगाने वाले बाबा सब लोग आप ही है तो इनसे तो आपको बहुत बर्सों कनाता है क्या होगा अंसर यह हैं आपके केशियस पढ़ेंकर ठीक है आगे प्र बाचीत भी होती रहती होगी कौन है यह आपके यह हैं आपके जिया संतोस ठीक है इन दोनों में कन्फ्यूजन बहुत होती है समझेगा उपर नीचे से लिए कर रिया है आगे पूछा जा रहा है चित्रों में लॉस्ट टेक्टिस बताइए क्या होगा आंसर टेक्निक का प अध्यम में प्रियोग करने वाले कलाकार कौन है क्या हो जाएगा आंसर 85 तो आंसर देखेंगे तो यह भी आपका शांती दभी होगा आगे ललित कला संकाय लखनव कला महा विद्याले में प्रवेश पाने वाले प्रथम कलाकार कौन थे बहुत प्मूशा जाता है इंपोर इंपोर्टेंट कुशन है याद रखना है पूछा जा रहा है अरे भाई चलिए पूछा जा रहा है लखनव कला महा विद्याले में ग्राफिक कला विभाग के प्रथम विभागा ध्यक्ष कौन थे यह भी बहुत इंपोर्टनित है याद रखना है आंसर जाएगा आपका 1963 1963 में कौन जैक्रिश अग्रवाल ठीक है याद रखना है 1963 में जैक्रिश अग्रवाल पूछा जा रहा है लखनवकला महाविद्याले के प्रथम प्राचार भारती कौन थे बहुत पूछा जाता है यह बिल्कुल से रख लीजिए कि सारे कि सारे आप लोगों को पता भी होगा कि कितना इंप्राचेंट है तो एक ही वीडियो में यह इसी वीडियो को बस पढ़ लीज़े ठीक है प्रतम कलाकारों की यह केवल एक वीडियो है इतने से ही काम हो जाएगा आपका हो जाएगा असित कुमार हलदार जो की 1925 में थी ठीक है आगे आगे बोल रहा है चित्रण में एनकॉस्टिक टेक्निक का प्रियोग करने वाले पहले कलाकार कौन थे बताएंगे सबी लोग तो हो जाएगा आपका असित कुमार हल्दार क्या हो जाएगा 89 का अप्शन आपका असित कुमार हल्दार चलो आगे बढ़ते हैं आगे आता है आगे आता है चलो तो क्या है शिल्प निर्मार के लिए जूट की रसी जिसे हम मैकरम बोलते हैं ये सामगरी का प्रियोग करने वाली पहली कलाकार कौन थी बहुत इंपोर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट, बिलकुल से हजार बार इस्टार लगा लीजे, क्या हो जायगा आंसर, तो आंसर जाएगा आपका क्या, मुर्डाननी मुखर्जी हो जाएगा आपका बिलकुल correct आंसर, ठीक है, आगे प्रतम भारति, आधनिक महिल मूर्ती शिल्पी बहुत पूछा जाता है मूर्ती शिल्पी कौन है तो आपका आंसर क्या जाएगा लतिका कट की तरफ आगे की तरफ बढ़ते हैं सतक लगने वाला है भारति आजनिक कलाकारों का पहला कलाकार समूह किसे कहते है बहुत important है कलकत्ता ग्रूप 43 को जिसकी स्थापना 1943 में होती है ग्राफिक कलाकारों का पहला कलाकार समूह कौन था बताएंगे सबी लोग important चल रहे हैं बहुत ज़्यादा important topic है ये छोड़ने की गलती ना करिएगा होगा 1967 में स्थापन ग्रूप 8 ठीक है आगे पाकिस्तान का प्रथम भारती कलाकार किसे कहा जाता है तो क्या हो जाएगा आपका अंसर महराज है कौन अब्दुर्रह्मान चुगताई चोकी पाकिस्तान के आगे आगे दे रहा है दक्षण एसिया का पहला आधनिक मुस्लिम कलाकार मुसलिम पूचा है तो क्या होगा अनसर आपका यह है आपके अब्दूर रह्मान चुगताई ठीक है आगे नेक्स्ट है सर प्रथम मिर्जा गालिप की गजलों पर आधारित चित्रन करने वाले कलाकार कौन है तो कौन है ये अब्दूर रह्मान चुगताई है ठीक है आगे कास्ट उतकीडन वुन्ट इंटेगलियो टेक्निक के सबसे पहले जो प्रियोकता है वो किसको माना जाता है करेंगे सभी लोग कास्ट उतकीडन मतलब वुन्ट इंटेगलियो टेक्निक के सबसे पहले प्रियोकता कौन माने जाते हैं आNSर जाएगा आपका सनतकर की तरफ क्या होगा आंसर आपका सनतकर हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते है रास्टी पुरुस्कार पाने वाले दक्षिन भारत के प्रिथम छापाकार कौन है क्या हो जाएगा पैनीड सैलबम जो की लाल मचली सिर्चा कलाकरती है ठीक है बहुत इंपोर्टेंट है most important आगे राश्ट्री पुरुसकार पाने वाले प्रथम भारती कास्ट छापाकार उंच्छा जा रहा है कास्ट छापाकार कौन है तो ये हो जाएंगे एपी मनहर मकवान ठीक है 1964 आगे बढ़ते हैं कुणा नंत 1962 में आगे आगे है राज्य ललितकला अकादमी लखनव के प्रथम फैलो सदस कौन निर्भाचित किये गए थे तो कब 1970 में कौन रायकृष्ण दास ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे पूचा जाएगा कि केंद्री ललितकला अकादमी नई दिल्ली के प्रथम अ प्रथम फैलो सदस से किसको चुना गया तो ये था 1955 में किसको यामनी रंजन रायकृष्ण देखे कंफ्यूज नहीं होना है इसलिए एक एक अच्छर का अंतर आ रहा है तो आपको बहुत अच्छे से समस्ती हुए चलना है कि पीछे क्या पूच्छा था और अब क्या पू पाने वाले चित्रकार कौन है तो ये हैं आपके मकबूल फिदा हुसैन जिनकी जमीन शीर्सक कलाक्रती है और 1955 में इसका निर्मार होता है ठीक है याद रखना है आगे है भारत के पहले चित्रकार जिनके चित्र पिकासो के चित्रों के साथ प्रदर्शित हुए तो कौन है ये मकबूल फिदा हुसैन 1971 में ब्राजील में ठीक है ये याद रखना है आपको आगे दे रहा है एक सुच है चित्रों में वाश टेक्निक का प्रयोग करने वाले राजस्थान के प्रथम चित्रकार के रूप में ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि राजस्थान वर्ड लग प्रथम चात्र कौन थे तो यही थे राम गोपाल विजय वरगी ठीक है आगे है राजस्थान का प्रथम आधनिक चित्रकार किसको कहते हैं इसी को कहते हैं राम गोपाल विजय वरगी को और सबसे पहले कट कैन्वास टेक्निक का प्रयोग करने वाले कौन है कौन है ये पहले इस्थिर जीवन, चित्रण, trabalhल करने के लिए कौन जाने जातेे हैं तो ये हैं आपके KHR आगे कला कृतियों के लिए सफेद बिंदियों का प्रयों करने वाली पहली कलाकार कौन है बहुत important है सफेद बिंदियों का पूछा है तो ये है आपका भारती खेर कौन है आपका भारती खेर आगा आगे दच्छन भारत की कला में आधुनिक्ता के जन्मिदाता कहे जाते हैं तो अभी पढ़ा है हमने उपर केसियस पनेकर को कहते हैं और आगे भारत में प्रथम पौटरी स्टूडियो इस्थापित करने वाले कलाकार कौन है तो ये है आपके गुर्चरन सिंग ठीक है आगे उत्तर प्रदेश में रेट के लिए पौटरी इस्थापित करने वाले पहल कलाकार कौन है तो ये है के भी जे न ठीक है आगे भारत का पहला ब्लू पौटरी कलाकार ब्लू पौटरी जनक किसको कहते हैं आंसर जाएगा रपाल शिंग सेखावत की तरफ और दे रहा है भारत में सबसे पहले मुद्रण मशीन कब और कहां इस्थापित की गई तो कहां पर की गई थी गुवा में और कप की गई थी 1556 में ठीक है थोड़ा स्पीट बढ़ाए हुए है आगे आप लोग भी थोड़ा स्पीट बढ़ाएगा इंडियन सोसाइटी ओफ ओरियंटल आर्ट कोलकाता का प्रथम अध्यक्ष कौन है तो ये 1907 में कौन लाड कृष्णर ठीक है याद अगन है लौड किश्णर आगे आगे है इंडियन सोसाइटी ओफ ओरियंटल आर्ट कोलकाता का प्रथम सच्यू किसको नियुक्त किया गया था कौन है प्रथम सच्यू तो ये हैं अमनींदरनात टैगोर हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं इंडियन मत्रवत्ति जू मिली स्कॉलर से अगे मद्रास कला विद्यालय में नियुक्त होने वाले पहले प्राचार मतलब भारती प्राचार पूछे हैं तो कौन है उ consuming होते हैं कौन प्रिपी राय चौदरी देवी प्रिशाद राय चौदरी आगे हैं दून इस्कूल क्या है दून औफ आर्ट देहरादून के ललित कला संकाय में प्रथम विभागा ध्यच कौन थे तो ये आपके 1935 में सुधीर रंजन खास्तगीर थे कौन सुधीर रंजन खास्तगीर आगे बढ़ते हैं राजस्थानी कला के पुनर जागरण काल के अग्रडी कलाकार कौन थे तो ये आपके शैलेंद्रनाथ देथे याद रखना है फिर आगे बात करते हैं तो ब्लैक आर्ट टेकनिक का प्रियोग करने वाले प्रथम भारती चित्रकार कौन है तो आंसर जाएगा आपका फ्रांसिस न्यूटन सूजा हो जाएगा आगे 124 प्रथम आधनिक गोंड कलाका किसको कहते हैं तो ये हैं जंगर सिंग श्याम को कहते हैं किसको कहते हैं जंगर सिंग आगे हैं पूछा जा रहा है विश्य भारती विश्य विद्याले शांति निकेतन के पहले फुल सच्यों के रूप में किसको नियुक्ति किया गया बहुत इंपॉर्टन है इसको याद बहुत ज़्यादा पूछा जाता है तो इसका टाइम पीरियड देखें 2021 में किसको रभीन रनाथ टैगोर को ठीक है आगे चलते हैं तो सबसे पहले मार्बलिंग टैक्निक का प्रयोग करने वाले कलाकार कौन है तो ये हैं शक्ती वर्मन है ठीक है आगे बढ़ते हैं चलते हैं तो पूछा जा रहा है जलरंगों के साथ फिंगर नेल आर्ट नक कला के सबसे पहले प्रयोग बहुत पूछा जाता है ये इंपोर्टेंट है इसक रंपरा को तोड़ने वाले पहले भारती शिल्पकार कौन है तो ये हैं आपके एस धनपाल है आगे राष्ट्री डिजाइन संस्थान एहमदाबाद इसके प्रथम महानिदेशक कौन थे तो ये दसरत पटेल थे और टाइम बोलेगा तो 1961 में थे ठीक है याद रखना है आगे बोल रहा है पत्थर को तराश कर सबसे विशालतम मूर्ती निर्मित करने वाले प्रथम आजनिक मूर्तिकार कौन है तो इसको याद रखना है ये गलत लिखा है ये गलत लिखा है ठीक है इसका आपको आंसर नीचे कमेंट बॉक्स पे चापके बताना है ठीक है याज आगे लटिका सिंग कठ होगा जहां तब ठीक है ओप्शन इसका क्या होगा बताईए पूछा जा रहा है प्रिथम भारती संस्थापन इंस्टालेशन कलाकार किसे माना जाता है तो ये हैं आपके विवान सुंद्रम ठीक है आगे आगे हैं मूर्ती शिल्पों के लिए सर प्रिथम कश्मीरी भासा की शारदा लिपी का प्रियोग करने वाले प्रिथम मूर्तिकार कौन है तो ये कौन है इसका भी अंसर नीचे आपको कमेंट बॉक्स पे छापके बताना है आगे आगे बोल रहा है चित्रों में सबसे पहले देवनागरी लिपी का प्रियोग करने वाले चित्रकार कौन है तो ये है निरोध मजून दारे थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है आगे आगे बोल रहा है चित्रों में सबसे पहले वर्ड माला के अच्छरों का प्रियोग करने वाले चित्रकार बहुत पूछे जाते हैं याद रखना है गुलाम मुहम्मद शेख हैं आगे चलते हैं वो जो दो कैशन थे ना उपर के उसका अंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स पे चापना है आगे भारत में प्रिथम वेप केंद्रित चित्रकार की रूप में किसको जानते हैं क्या हो जाएगा ये है आपका शिल् खान बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना है नखूं सरे लेट तो चलिए आज हमने 136 जो ये वन नाइनर फॉम में बताएं हैं ये आपके एक्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बिल्कुल से गांट बांग लिजिए इस क्लास को बिल्कुल नहीं छोड़ना है सरूर से लेकर लास्ट तक आपको पूरी क्लास देखनी है और जितने भी questions थे सारे आपके दिमाग में set होने चाहिए बिल्कुल से रटे होने चाहिए क्योंकि ये जो questions है ना आपके ये आपके exam में 100% mark करने वाले हैं यहां से एक नाइक question आपको मिलने ही वाला है तो जो ब ठीक है चली फिर मिलते हैं next class में और class अगर पसंद आई हो तो like, share, subscribe करना है और comment में जबूर बताना है कि class कैसी लगी ठीक है चली फिर class करते हैं और चली